चलिए इस वीडियो में हम लोग सीखेंगे कि फ़ोन और लैपटॉप को कैसे लिंक करते हैं। इससे आपको ये फ़ायदा होगा कि अगर मान के चलिए आपका मोबाइल का बैटरी डाउन हो गया है और आप उसको चार्ज लगा दिए हैं और उसमें कोई कॉल या मैसेज आएगा तो उसके लिए आपको उठ के वहाँ पे नहीं जाना पड़ेगा। आप यहीं से उसको रिप्लाई भी कर सकते हैं, कॉल अटेंड भी कर सकते हैं, बात भी कर सकते हैं, सारा काम अपना लैपटॉप से ही कर सकते हैं। तो उसके लिए आपको सबसे पहले अपना ऐप लिस्ट में आना है और यहाँ पर डायरेक्ट आपको लिंक लिखना है। लिंक लिखने के बाद देखिए ये सेटिंग आ जा रहा है, लेकिन वो ऐप नहीं आ रहा जो हम लोग खोज रहे हैं। तो आप कुछ नहीं करना है, यहाँ फिर से आपको अपना ऐप लिस्ट में वापस आ जाना है, ऑल ऐप में जाना है। उसके बाद नीचे आना है आपको, यहाँ पे ये फ़ोन लिंक, इस ऐप को आपको खोलना है और आपका जो मोबाइल रहेगा उसमें सेम ऐप को आपको अपने प्ले स्टोर में, आपको दिखा रहा हूँ मैं यहाँ पे, यहाँ पे जाना है और link phone, link window, window search करना और ये सर्च कर देना है इसमें। उसके बाद ये जो फर्स्ट ऐप आएगा जिसको आप देख सकते हैं अभी, इसको आपको इंस्टॉल कर लेना है। अभी इसको इंस्टॉल होने देते हैं, तब तक यहाँ पे भी आगे बढ़ते हैं। यहाँ पे गेट स्टार्टेड में क्लिक करना है और उसके बाद यहाँ पे I have ऐसे करना है और यहाँ पे पेयर विथ क्यू आर करना है। आप मैनुअली भी कर सकते हैं, लेकिन क्यू आर सबसे बेस्ट रहता है। इसमें आपको मोबाइल में आईडी पासवर्ड डालने की जरूरत नहीं पड़ेगी, बस क्यू आर से ही आपका साइन इन हो जाएगा। अभी देख सकते हैं कि मोबाइल में भी आ, पूरा पूरी हो ही गया है डाउनलोड। अब देखिए ये क्यू आर कोड को इस ऐप से आपको स्कैन करना है और वो अकाउंट इसके साथ लिंक होगा। उसके बाद जो भी परमिशन इसमें मांगेगा देते जाना है, इससे कि आपका फ़ोन और लैपटॉप दोनों लिंक हो जाएगा। उसके बाद इसमें जो चीज़ आएगा आपको वहाँ पे दिखाई देगा उसके नोटिफिकेशन में। अब यहाँ पे आपको फ़ोन में ओपन करना है। उसके बाद यहाँ आपको लिंक फ़ोन एंड पीसी देख सकते हैं आप, लिंक फ़ोन एंड पीसी में क्लिक करना है। उसके बाद कंटिन्यू करना है। उसके बाद यहाँ पे ये जो क्यू आर दिख रहा है उसको स्कैन कर लेना है आपको। देख सकते हैं ये हो रहा है। अब आप आपको लैपटॉप में भी दिखाता हूँ। यहाँ इसके बाद देखिए वहाँ पे भी आगे बढ़ गया। अब यहाँ पे आपको परमिशन चाहिए जो जो यहाँ पे देते जाना है, अलाउ अलाउ करते जाना है यहाँ पे मोबाइल में। उसके बाद कंटिन्यू करना है। उसके बाद यहाँ नो रिस्ट्रिक्शन कर देना है और डन मारना है और यहाँ पे अलाउ करना है। <clears throat> उसके बाद आप यहाँ आपको यहाँ पे फ़ोन में कंटिन्यू कर देना है लैपटॉप में। उसके बाद ये कुछ अपना हाईलाइट दिखाएगा कैसे कैसे काम करना है। इसमें नेक्स्ट नेक्स्ट आपको क्लिक करते जाना है, स्किप फॉर now मार देना है यहाँ पे और यहाँ पे इसमें आपको दबा देना है। अब आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको जो जो दिखा रहा है यहाँ पे आपको दबाना है। उसके बाद आपका फ़ोन में देखते हैं ऑप्शन आ गया, यहाँ पे ओपन दबाना है। आपको नोटिफिकेशन का परमिशन देना है। जैसे यहाँ पे कोई नोटिफिकेशन आएगा तो आपको वहाँ पे फ़ोन दिखेगा, तो यहाँ आपको लिंक में जाना है और यहाँ पे अलाउ कर देना है और यहाँ पे फिर ओके दबाना है। कुछ देर का वेट करना है, ये कुछ सेकेंड का सिक्योरिटी वार्निंग रहता है, तो इससे आपको कोई दिक्कत नहीं है।
अब यहाँ पे आपको ओके दबाना है और अपना फिंगरप्रिंट जो भी हो पासवर्ड यहाँ पे लगा देना है। उसके बाद आप देख सकते हैं सेटिंग हो गया है। उसके बाद यहाँ पे बार बार ये जो लिख रहा है फ़ोन ओवर द सेंसी, इसमें एक ऑप्शन रहता है वो आपको ऑन करना रहता है अगर आप वाईफाई से नहीं कनेक्ट है तो। यहाँ पे देख सकते हैं ये पे sensi over the mobile data, इसको यहाँ पे ऑन कर देना आपको। और उसके बाद यहाँ पे बैक आ जाना है, तो ये ऑप्शन कुछ देर के बाद हट जाएगा। चलिए इसको हटा लेते हैं। अब यहाँ पे अनलॉक फीचर में जाना है, गेटिंग स्टार्टेड मारना है। उसके बाद साइन अप फीचर क्लिक करना है, ओपन फ़ोन सेटिंग करना है। आप देख सकते हैं यहाँ पे फिर से ये ऑप्शन आया, इसमें आपको क्लिक करना है। आप देख सकते हैं आपका फ़ोन का नोटिफिकेशन यहाँ पे आपको दिख रहा है। आपको मैं यहाँ नोटिफिकेशन दिखा दूंगा। उसके बाद फिर से यहाँ पे सेटअप मोर फीचर में करना है। अब यहाँ पे फ़ोन कॉल में आना है, यहाँ पे गेटिंग स्टार्टेड मारना है और यहाँ पे आपको अपना ब्लूटूथ ऑन कर लेना है इसका लैपटॉप का। उसके बाद यहाँ पे सेटअप पे क्लिक करना है। ये सेटअप फर्स्ट टाइम सिर्फ करना पड़ता है, उसके बाद सिर्फ आप अपना ब्लूटूथ या ब्लूटूथ ओपन कर देना है और ये फ़ोन से ऑटोमेटिकली कनेक्ट हो जाएगा और लैपटॉप में आपका नेट रहना चाहिए। और अगर आपका फ़ोन और लैपटॉप दोनों सेम वाईफाई में है तब तो और बढ़िया है। अब देखिए यहाँ पे परमिशन मांग रहा है, इसको ओपन दबाना है और फिर से आपका जो भी फिंगर या पासवर्ड होगा उसके बाद यहाँ पे अलाउ कर देना है। देखिए अब ये कनेक्ट हो रहा है फ़ोन और पीसी एक दूसरे से। यहाँ पे पेयरिंग आ रहा है। फिर से यहाँ आपको अपना पिन या पासवर्ड जो भी हो डाल देना है। उसके बाद यहाँ पे अलाउ करके और यहाँ पे पेयर दबा देना है। यहाँ पे फिर से परमिशन आपको भेजना है ताकि आपका कॉल लॉग पढ़ पाए। आप यहाँ पे देख सकते हैं ओपन का ऑप्शन आ रहा है, इसमें जाके आपको यहाँ पे अलाउ कर देना है। अब यहाँ का जितना भी कॉल लॉग होगा यहाँ पे आपको शो करने लगेगा। अब अभी मान के चलिए अभी हम आपको कॉल लगा के दिखाते हैं यहाँ से लैपटॉप से। देख सकते हैं यहाँ भी डायलिंग हो रहा है, लेकिन आपका सारा चीज़ होगा फ़ोन पे। ये वॉइस चेंजर के कारण यहाँ पे वॉइस अलग आ रहा है। मोबाइल में वॉइस चेंजर होने जिसके कारण ये वॉइस थोड़ा अलग आ रहा है। एक बार फिर से ट्राई करते हैं, या ब्लूटूथ का।
एयरटेल में आपका स्वागत है। एयरटेल 5G प्लस अब लाइव है। प्रीपेड सेवाओं के लिए एक दबाएं। पोस्टपेड सेवाओं के लिए दो दबाएं। एक्सट्रीम फाइबर ऑप्टिक्स लाइन के लिए तीन दबाएं। एयरटेल डिजिटल टीवी सेवाओं के लिए चार।
वॉइस थोड़ा उतना सही से नहीं आ रहा है, लगता है ब्लूटूथ का कुछ इशू है, ये ऑटोमेटिकली ठीक हो जाता है। अभी आपको दिखाते हैं, जैसे इसमें अभी कोई हम लोग नोटिफिकेशन यहाँ पे कैसे, अब आपका फ़ोन का भी जो फ़ोटो है 200 फ़ोटो आप यहाँ से देख सकते हैं। कॉल लॉग जो भी मैसेज आता है फ़ोन में वो आप यहाँ से सारा देख सकते हैं। मोबाइल में जैसे कोई मैसेज आएगा आपको यहाँ पे मिल जाएगा। यहाँ से आप फ़ोटो देख सकते हैं, यहाँ पे किसी का कॉल पिक कर सकते हैं। अभी आपको कॉल करके दिखाते हैं। अभी देखिए फ़ोन में कॉल करेंगे तो ऑटोमेटिकली आपका पीसी में पता चलेगा। देख सकते हैं यहाँ पे कॉल आया। अब देख सकते हैं यहाँ पे आपका पीसी में भी कॉल आ रहा है और यहाँ से आप उठा के बात कर सकते हैं। अभी मैं वहाँ नहीं उठा के आपको दिखाने वाला। अभी यहाँ पे जैसे डिक्लाइन कर रहा हूँ करता हूँ वहाँ पे भी अपने आप कट जाएगा। देखिए आप वहाँ पे भी कट गया। तो इस तरीक़ा से है आपकी इस फ़ोन ऐप को एक दूसरे से लिंक करके इसका सारा ये कर सकते हैं। अगर आपका व्हाट्सअप में भी कोई मैसेज आता है तो आपको यहाँ पे नोटिफिकेशन सेट में दिख जाएगा। आपको एग्जांपल के तौर पर मैं दिखा रहा हूँ कुछ मैसेज करके। देख सकते हैं यहाँ पे जैसे मैंने हाई लिखा तो यहाँ पर भी मैसेज आ सकता है। आप यहीं से आप रिप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पे जिस मोबाइल से भी मैंने यहाँ पे आपको मैसेज किया वो ये मोबाइल है। अभी जैसे मैं यहाँ से हाई लिख के भेजता हूँ लैपटॉप से ही, तो आपको देखिएगा कि वहाँ पर भी हाई का रिप्लाई अपने आप आ जाएगा। देख सकते हैं। तो बेसिकली अगर आप ये चीज़ कर लेते हैं तो आपको फ़ोन को छूने की ज़रूरत नहीं है। आप सारा काम लैपटॉप से ही कर सकते हैं, कॉल कर सकते हैं, व्हाट्सएप का रिप्लाई कर सकते हैं, जीमेल जीमेल वगैरह अगर मतलब आपका फ़ोन में इनबिल्ड आता है तो आपको और भी फीचर मिलते हैं। आपके इसके सारे ऐप्स यहाँ पे चला सकते हैं, लेकिन इसमें इनबिल्ड नहीं आया, वो सिर्फ सैमसंग के फ़ोन में ही अभी फ़िलहाल आता है। तो आप सारा काम कर सकते हैं। उसके लिए आपको इसका ब्लूटूथ ऑन रखना है, इसको नेट से कनेक्ट करना है और इसको भी नेट से कनेक्ट करना है, इसका भी ब्लूटूथ ऑन रहना चाहिए। अगर ब्लूटूथ ऑन नहीं है तो कॉलिंग वाला फीचर आपका सिर्फ नहीं काम करेगा, लेकिन ये रिप्लाई करने वाला, नोटिफिकेशन वाला सारा फीचर आपको काम करेगा। और मान के चलिए अगर आप ये आप क्लोज करके रखें तब भी आपको नोटिफिकेशन आएगा। आपको भी कॉल करके दिखाते हैं। देख सकते हैं यहाँ भी आ रहा है, देख सकते हैं आपका लैपटॉप में भी आ रहा है। अब यहाँ से आप रिसीव भी कर सकते हैं। अभी रिसीव करके दिखाते हैं आपको। देख सकते हैं फ़ोन रिसीव हो गया है। अब इसको डिस्कनेक्ट करते हैं। अब मान के चलिए आपको कोई व्हाट्सअप में मैसेज करता है तो कैसे आएगा आपको, अगर ऐप कटा हुआ है तो आपको दिखाते हैं।
देख सकते हैं आपको कैसे मैसेज आता है और आप यहीं से रिप्लाई कर सकते हैं डायरेक्टली। आपको अपना मोबाइल छूने की ज़रूरत नहीं है। ये आपका रिप्लाई हो गया। तो इस प्रकार से आप फ़ोन लिंकिंग ऐप को मोबाइल और लैपटॉप में इंस्टॉल करके और एक दूसरे से लिंक कर सकते हैं और इसका जो भी फीचर है उसका आनंद ले सकते हैं।